हेलो एवरीवन, इस क्लास में हम लोग मेज़र करने वाले हैं power and power factor using three ammeter method. देखो, 3 Ammeter Method स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ चीज़ें बता देता हूँ कि यदि हमें एसी सर्किट में पावर मेज़र करना हो तो हम लोग वाट मीटर, एमीटर और वोल्ट मीटर, इन तीन चीज़ों का भी यूज करके मेज़र कर सकते हैं। और तीसरा क्या हो सकता है, 3 वोल्ट मीटर मेथड के द्वारा भी मेज़र कर सकते हैं। मैंने एक वीडियो शेयर किया था आप लोग को टेलीग्राम में, आप उसको जाके देख सकते हो। एक बार फिर से मैं बता देता हूँ कि हम लोगों ने वाट मीटर, एमीटर और वोल्ट मीटर से कैसे power and power factor measure किया था। ठीक है, तो देखो एक एमीटर लिए थे हम लोग, मैं रफली सर्किट बना के खाली दिखा रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पे लोड लगा है, इसके अक्रॉस वोल्ट मीटर लगा लिया वी, और ये करंट मीटर हो गया आई। यहाँ से सप्लाई, एसी सप्लाई जा रहा है। ठीक है, तो देखो ये जो वाट मीटर है, वाट मीटर से हमें पावर मिल जाएगा, वोल्ट मीटर से वोल्टेज, एमीटर से करंट। ठीक है, तो पावर का फॉर्मूला होता है V I cos phi. Power तो हमको यहाँ से मिल जाएगी आराम से। ठीक है, वोल्ट मीटर से वोल्टेज मिल जाएगा, वो ये है, और करंट मीटर यानी एमीटर से करंट मिल जाएगा। तो बेसिकली कॉस फाई हम लोग निकाल सकते हैं यहाँ से डायरेक्टली पी अपॉन वी आई। तो ये एक हमारे पास मेथड था जिससे हम लोग हम लोगों ने power and power factor measure किया था। अब यदि हमारे पास मानो कि वाट मीटर हो ही ना, तो हम लोग कैसे मेजर कर सकते हैं? तो यहाँ पर हम लोग मेजर कर सकते हैं पावर एंड Power Factor किस किस मेथड से, 3 Ammeter Method से और 3 वोल्ट मीटर मेथड से। तो देखो यहाँ पे हमारे पास वाट मीटर नहीं है, है ना, 3 Ammeter Method मतलब 3 एमीटर से ही हम लोग power and power factor measure कर रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ और चीज़ें हैं जो हमें समझने की ज़रूरत है। आ, सबसे पहला चीज़ है कि देखो यहाँ पे 3 एमीटर ही क्यों यूज किए है ना, वो भी हमें समझना है, वो हम लोग समझ लेंगे अभी धीरे धीरे। एक रेजिस्टेंस यहाँ पे लगा है, वो हम लोगों ने क्यों लगाया है, ये लोड है, वो तो सिंपल है, आप लोग जानते ही हो, कोई भी लोड हो सकता है, यहाँ पे मोटर हो सकता है, है ना, कोई भी लोड लगा सकते हो आप लोग। ठीक है, अब यहाँ पे इस इसका डेरिवेशन करने से पहले एक चीज़ और बता देता हूँ, फेजर डायग्राम। ठीक है ना, यदि आप लोग को फेजर डायग्राम नहीं मालूम है तो फेजर होता क्या है, बेसिकली फेजर डायग्राम क्या होता है कि एक तरह का रिप्रेजेंटेशन है, साइन वेव को हम लोग किस तर, किस तरीके से शो करना है। जैसे मान लो हमारे पास साइन वेव का मतलब क्या है कि देखो ये सप्लाई है ना, यहाँ पे ये एसी सप्लाई है, है ना। यदि हम वोल्टेज की बात करें तो V is equal to V M instantaneous voltage sine omega t होता है। आई की यदि बात करें तो I M sine omega t होता है, जहाँ पे V क्या है, मैक्सी वी एम क्या है, मैक्सिमम वोल्टेज, है ना। ओमेगा टी यहाँ पे क्या शो कर रहा है, किसी भी इंस्टेंट, किसी भी टाइम पीरियड पे हम लोग को चेक करना हो कि वोल्टेज कितना होगा, तो हम लोग उस चीज़ को बोल सकते हैं ये वाले वी स्मॉल we को इंस्टेंटेनियस वोल्टेज या इंस्टेंटेनियस करंट यहाँ पर। ओके, अब यहाँ पे हमको वोल्टेज और करंट इन दोनों को फेजर डायग्राम के अकॉर्डिंग यदि शो करना है तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग क्या शो करने वाले हैं, वोल्टेज और करंट का जनरली रिलेशन हमको पता चलता है कि इनका बीच में फेस एंगल कितना होगा और इसका मैग्नीट्यूड क्या है। बेसिकली मैग्नीट्यूड तो हम लोग डायरेक्टली नहीं कह सकते, ये एक तरीके से तरीके से हम लोग बना लेते हैं। ठीक है, अभी मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। ठीक है, एक बार बना के देखते हैं। जैसे मान लो हमारे पास तीन कंपोनेंट होते हैं, एक एक करके मैं बताता हूँ, रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस। आरएलसी के बारे आरएलसी सर्किट के बारे में मैं आगे वीडियो मैं डिस्कस कर दूंगा डिटेल में। नॉर्मली मैं यहाँ पे जो सर्किट बना हुआ है Three Ammeter Method, उसमें भी फेजर डायग्राम बनने वाला है, इसीलिए मैं ये देख रहे हो ना, यहाँ पे जो Three Ammeter Method दिख रहा है, यहाँ पे ये लोड जो है वो इंडक्टिव लोड है, है ना। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से हम लोगों को फेस एंगल डिफरेंस कैसे होने वाला है वोल्टेज और करंट का। तो पहले हमें आर एल के बारे में पता होना चाहिए, इसलिए नॉर्मली मैं आर और एल का सर्किट का जो फेजर है वो बता देता हूँ। जैसे मान लो ये हमारे पास रेजिस्टेंस है आर, इसके अक्रॉस यहाँ पे करंट होगा मतलब, और यहाँ पे वोल्टेज होगा वी आर, इसको I R मान लो, करंट इसके इसमें जो करंट जा रहा है वो I R है और इसके अक्रॉस जो वोल्टेज है वो वी आर है। ठीक है, अब यहाँ पे यदि हमको इसका फेजर बनाना हो तो कैसे बनाएंगे, हम लोग ये चीज़ जानते हैं कि जो रेजिस्टेंस है, ठीक है ना, रेजिस्टेंस का रेजिस्टेंस मैं मैं बता देता हूँ। नॉर्मली हम लोग जो फॉर्मूला लिखते थे P is equal to V I, है ना, कॉस फाई, पावर का फॉर्मूला यही होता था। जहाँ पे कॉस फाई हम लोग लिखते थे, Power Factor होता है, cos phi is equal to क्या होता है, आर अपॉन जेड, ठीक है ना। तो देखो जेड क्या है, इम्पीडेंस, और जेड का फॉर्मूला क्या होता था हमारे पास, R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर, ठीक है, यही होता था। अब यहाँ पे यदि प्योर रेजिस्टेंस लगा हुआ है, प्योरली रेजिस्टेंस की बात कर रहा हूँ मैं, प्योरली रेजिस्टेंस यदि लगा हुआ है तो ये वाला कंपोनेंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना, क्योंकि एक्सएल और एक्सी दोनों में से कोई कंपोनेंट नहीं है। तो Z is equal to क्या आ जाएगा, under root of R square is equal to R. तो cos phi is equal to क्या हो जाएगा, आर अपॉन आर यानी वन, और कॉस फाई वन कब होता है, जब फाई इज इक्वल टू कितना हो, जीरो हो, ठीक है ना। तो यहाँ से हमको पता चल गया कि रेजिस्टेंस के केस में एंगल कितना होता है, एंगुलर पोजीशन कितनी होती है उसकी, वोल्टेज और करंट के बीच में जो एंगुलर पोजीशन है वो कितनी होती है, जीरो होती है। यानी वोल्टेज और करंट के बीच में जो एंगल होगा वो क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। तो मैं इसको रब कर देता हूँ। अब ये चीज़ समझ में आ गया कि कॉस फाई जीरो है, सॉरी फाई एंगल कितना है, जीरो है, cos phi is equal to one है, यानी यूनिटी Power Factor है ये। अब यदि हम लोग फेजर की बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है, देखो यदि यहाँ पे हम लोग इसे वी आर मान लेते हैं, एक रेफरेंस मानना होता है, वी आर वोल्टेज हो गया, वोल्टेज का फेजर हो गया, ठीक है। मान लो करंट वोल्टेज से कम है तो इसका एम्पलीट्यूड हम लोग कम बनाएंगे आई आर. तो देख सकते हो कि वोल्टेज और करंट के बीच में जो है एंगल वो कितना है, जीरो है, यानी फाई is equal to zero है, ठीक है ना। तो ये सेम फेस में बन गया है दोनों की दोनों, ये हो गया आर सर्किट का फेजर, ठीक है ना, प्योरली रेजिस्टिव कंपोनेंट का। अब यहाँ पे सेम हम लोग देख लेते हैं प्योरली इंडक्टिव, यानी प्योरली इंडक्टर का, ठीक है ना, यहाँ पे रेजिस्टेंस नहीं है, ये प्योर इंडक्टर है एल, ठीक है। यहाँ से करंट पास हो रहा है I L, इसके अक्रॉस वोल्टेज है वी एल, ठीक है। अब यहाँ पे यदि हम लोग बात करते हैं तो देखो अब यहाँ पे Z is equal to कितना हो जाएगा, under root of R square, X C, C X C तो है ही नहीं, है ना, यानी इसमें कैपेसिटर नहीं है, तो एक्स सी का कंपोनेंट क्या है, जीरो है, तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ एक्स एल का स्क्वायर, तो ये जेड कंपोनेंट आ गया। तो cos phi is equal to कितना है, आर अपॉन जेड है, तो जेड का वैल्यू जो है हमें यहाँ से मिल जाएगा, तो जो भी कॉस फाई की वैल्यू आएगी वो हमें कुछ ना कुछ मिलने वाली है, ठीक है। यानी phi is equal to zero नहीं होने वाला यहाँ पे, ठीक है ना, फाई इज इक्वल टू जीरो नहीं होगा, कुछ ना कुछ तो एंगल होगा ही, ठीक है। लेकिन ये प्योरली इंडक्टिव है, यानी प्योर इंडक्टर है, तो प्योर इंडक्टर के केस में जो फाई होगा, क्योंकि रेजिस्टेंस नहीं है, है ना, जब रेजिस्टेंस नहीं होगा तो एंगल कितना होगा इसके बीच में, फाई का 90 डिग्री, और वो भी क्या देखते हैं आगे, ठीक है। मैं इन चीज़ों को आरएलसी सर्किट जब मैं पढ़ाऊँगा पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ, अभी नॉर्मली बस खाली फेजर डायग्राम समझ लो, ठीक है। तो देखो यदि मेरे पास इसे वी एल मान लेते हैं वोल्टेज, तो करंट इससे क्या करेगा, लैग करेगा 90 डिग्री, क्योंकि ये प्योरली इंडक्टिव है इसीलिए 90 डिग्री लैग करेगा। ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गया। लेकिन यदि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा देते, मान लो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लग जाता, तो क्या होता, ये किसी एंगल से, फाई एंगल से, ठीक है ना, अब जो यहाँ पे आई होने वाला है मान लो, ठीक है ना, अब I L मैं डायरेक्ट नहीं कह सकता, आई मान लेते हैं इसको, ठीक है, वो क्या है, फाई एंगल पे होगा। ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गई। अब आगे देखते हैं कि ये चीज़ फेजर डायग्राम हम समझ चुके हैं, आगे और भी डिटेल में मैं आर एल सी सर्किट को डिस्कस करूँगा। अभी फ़िलहाल हम लोग 3 Ammeter Method डिस्कस करेंगे अब। ठीक है, तो देखो यहाँ पे सबसे पहले I one मान लेते हैं, यहाँ पे करंट I to है, यहाँ पे करंट I three है। ठीक है, तो I three I to इनका फेजर हम लोग बना लेते हैं। और I one क्या है, यदि हम लोग के सी एल लगाएं यहाँ पे, तो के सी एल के according I one is equal to कितना हो जाएगा, I two plus I three. अब यदि हम लोग फेजर बनाना चाहें तो कैसे बनाएंगे, देखो सबसे पहले मैं बनाता हूँ आई टू का, क्योंकि आई टू रेजिस्टेंस से पास हो रहा है ना, मान लो मैंने इसे आई टू बना लिया, आई टू फेजर ड्रॉ हो गया। अब यहाँ पे I three की बात करते हैं, यहाँ पे ये आर एल सर्किट दिख रहा होगा, यहाँ पे ये एल है और ये आर है, यानी ये प्योरली इंडक्टिव कंपोनेंट तो है नहीं, इन इसमें आर और एल दोनों हैं, तो ये किसी एंगल फाई एंगल से लैग कर जाएगा। इसे मैं मान लेता हूँ I three, ये एंगल हो गया फाई। ओके, अब क्या करना है, इसके पैरेलल में ये देखो, इसके पैरेलल ये होगा, I three के पैरेलल ये दोनों लाइन है, आई टू के पैरेलल ये दोनों लाइन हो चुकी है। ठीक है, ये हमारा रिजल्टेंट बन गया और यही रिजल्टेंट क्या है, I three है। ये फेजर है, ध्यान रखना, वेक्टर है, ये वेक्टर नहीं है, ये ध्यान रखना, नहीं तो मैं इसे डायरेक्ट निकाल सकता था। ठीक, अब यहाँ पे ये हम लोग फेजर बना चुके हैं, इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ।
देखो यहाँ पे कोई डाउट नहीं होना चाहिए, मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ। आई टू रेफरेंस ले लिए हम लोग, कोई सा भी रेफरेंस ले सकते हो, I three भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। जब हमने आई टू लिया तो हमें पता है कि आई टू जो है वो आर के अक्रॉस है, तो इसके इसमें जो एंगल है बेसिकली वो तो जीरो होना है, हमें करंट से लेना देना और बाकी चीज़ों से तो लेना देना है ही नहीं, ठीक है। तो देखो आई टू यहाँ पे बना लिए सबसे पहले, और I three की यदि बात कर रहे हैं तो देखो रेजिस्टेंस है ना, रेजिस्टेंस की बात कर रहे हैं यहाँ पे आई टू और वी, यदि यहाँ पे वी आर होता ना तो दोनों की दोनों सेम फेज पे होते हैं, है ना, इसीलिए मैंने यहाँ पे देखो यहाँ पे मैंने वी नहीं बनाया तो यहाँ समझ जाना कि यहाँ पे वी आर भी है, ठीक है। लेकिन जो करंट I three की यदि हम बात कर रहे हैं, I three ये, ठीक है, तो देखो I three जो है वो आई टू से लैग करेगा किसी फाई एंगल पे, क्योंकि ये एक आर एल कंपोनेंट है जो मैंने पहले बताया था फेजर डायग्राम में सेम, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग इसके रिजल्टेंट को निकाल सकते हैं, ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे एक चीज़ आप लोगों को समझ में आया होगा कि जो मैंने सबसे पहले क्वेश्चन किया था कि हमने तीन एमीटर क्यों लिया। तीन एमीटर लेने का रीज़न ये है कि देखो यदि हम लोग एक ये ले लेते एमीटर और एक ये ले लेते तो इससे कोई मतलब बनता नहीं, दोनों की दोनों सीरीज में हो जाते, है ना, ठीक है। तो हमें तो सीरीज में एक ही एमीटर लगाना है ना, तो दोनों यदि ये नहीं लगाते मान लो, तो इन दोनों का लगाने का कोई मतलब ही नहीं बनता। और हम लोग बेसिकली यहाँ पे हम लोग को फेज़ एंगल चाहिए ना, तो फेज़ एंगल तभी मिलेगा जब हम आर रेजिस्टेंस लेंगे, ठीक है। आर रेजिस्टेंस ले रहे हैं तो इससे हम लोग एक रिलेशन बना रहे हैं रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस के बीच में, ठीक है। तो क्योंकि वो एंगल दोनों के बीच में फाई बन जाएगा, तो इसीलिए एक रेजिस्टेंस आर लेने की पड़ी ज़रूरत, ठीक है। दूसरा रीजन दूसरा रीजन ये है कि यदि हम एमीटर को डायरेक्टली लगा दें विदाउट रेजिस्टेंस के तो क्या होगा, ये पूरा की पूरा शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, ठीक है। जब शॉर्ट सर्किट हो जाएगा तो सारी करंट यहाँ से ही पास हो जाएगी, इससे तो पास होगा ही नहीं, तो ये सर्किट पूरा की पूरा ब्रेक हो सकता है बेसिकली, और कुछ नहीं है, ख़राब हो जाएगा, क्योंकि ये एमीटर जो है इस पूरे सप्लाई के सीरीज में हो जाएगा। एक तरह से ऐसे समझो, सीरीज में मतलब क्या है, ये मान लो ये पूरा की पूरा शॉर्ट हो गया, ठीक है, ये और ये ऐसे करके मानो, ठीक है। यहाँ पे हम लोग मान रहे हैं सीरीज है, लेकिन जैसे ही ये सर्किट इसके अक्रॉस बन जाएगा तो यहाँ से करंट पास नहीं करने वाला है, ठीक है। तो बेसिकली ये पैरेलल में हो जाएगा। देखो ये यदि करंट यहाँ से पास ना किया और सिर्फ यहीं से पास कर जाए, दिख रहा है ये रेड वाला, ठीक है, तो देखो सप्लाई के पैरेलल में लग गया ये एक तरीके से तरीके से, जबकि हम लोग को लगाना किसमें, सीरीज में, तो इसीलिए ये पूरा की पूरा क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। अब दूसरा रीजन देखो, यहाँ पे रेजिस्टेंस लगाने का समझ में आ गया होगा जो मैंने अभी बताया। बेसिकली रेजिस्टेंस हटा दोगे तो ये बिल्कुल ही शॉर्ट हो जाएगा एक तरीके से, और कुछ नहीं है।
ठीक है, बहुत लड़कों को डाउट रह जाता है, वाइवा में वो लोग गलत कर देते हैं, तो आप लोग ये चीज़ को ध्यान में रखें। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं, इससे मैं कॉपी कर लेता हूँ। तो हम लोगों ने फेजर डायग्राम बना लिया है। अब देखो कि यहाँ पे हम लोग पैरेललोग्राम लगा के डायरेक्टली निकाल सकते हैं, आप लोग लगा लेना आराम से, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ। पैरेललोग्राम से हम लोग निकालते हैं I one का स्क्वायर, ठीक है, ये I three नहीं है, सॉरी, ये I one है। ओके, यहाँ पे भी देख लो, ये I one है ना, मेरे को I one लिखना था, मिस्टेक से लिखा गया I three, आप लोग I one करना इसको, क्योंकि ये, ये वाले करंट को हम लोग निकाल रहे हैं। I three तो ऑलरेडी मैं लिख चुका हूँ ना, यहाँ पे लैग कर रहा है, और आई टू, तो ये बेसिकली I one है, ये वाले, ये वाला, ठीक है। तो I one का स्क्वायर इज इक्वल टू, यानी रिजल्टेंट फॉर्मूला आप लोगों ने देखा होगा पैरेललोग्राम का, वही मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ। I one का square is equal to I two square plus I three square plus two I two I three cos phi, ठीक है ना। अब यदि मान लो कंफ्यूजन हो रहा है तो देखो ये वाला इस, इस तरीके का फॉर्मूला रहता है ना अंडर रूट करके, याद आ गया होगा आप सबको, है ना। अब मैं स्क्वायर हटा देता हूँ, I one square मतलब ये रूट हटा के स्क्वायर लगा लेते हैं यहाँ पे, plus I three square plus two I two I three cos phi. तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना, I two is equal to यहाँ पे क्या है, देखो ये वाला जो आई टू है, I two is equal to क्या लिख सकते हैं, वी अपॉन आर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, लिख सकते हैं ना बिल्कुल, ठीक है। तो देखो पावर हमको यदि निकालना रहे, सबसे पहले यदि हम पावर की बात कर रहे हैं, कुछ नहीं करना, आई टू की जगह वी अपॉन आर पुट कर दो, ठीक है। I one square is equal to I two का square plus I three square plus two V upon R I three cos phi, यहाँ तक हो गया। अब सारे टर्म्स को एक साइड लेके चल जाओ, two V by R I three cos phi is equal to I one का square plus sorry minus I two square minus I three square, ठीक है। और यहाँ पे टू जो है इसके नीचे चला जाएगा और आर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं V I three cos phi is equal to I one square minus I two square minus I three square divided by two, या ऐसे लिख लो, into R by two, ये फॉर्मूला आ चुका है। अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखना, ये जो है P is equal to हम लोग लिख सकते हैं ना वी आई कॉस फाई लिखते हैं, है ना, तो यहाँ पे V I three cos phi है, तो बेसिकली हम लोग डायरेक्ट लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, ये P हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये पावर का फॉर्मूला हमारे पास आ चुका है। क्या आ गया, I one square minus I two square minus I three square into R by two, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हो गया पावर का, बिल्कुल सिंपल था और कुछ नहीं करना है इसमें। देखो सिंपल सा था, यहाँ पे सबसे पहले I two is equal to V upon R put करना है ये वाले इक्वेशन में, ठीक है। आई टू है ना, ये वाले में हम लोगों ने क्या पुट कर दिया, we upon are. जब we upon are put कर दोगे, बाकी टर्म को एक तरफ ले जाओ, खाली V I three cos phi is equal to क्या हो जाएगा, पी, यानी पावर। तो वही मैंने लिख दिया पी इज इक्वल टू, यानी पावर हमारे पास मिल चुका है I one square minus I two square minus I three square into R by two, ठीक है। ये हो गया पावर का। अब हम लोग को कॉस फाई यदि मेजर करना है तो कॉस फाई बिल्कुल सिंपल है, ये वाला जो फॉर्मूला दिख रहा है, यानी इसको यदि हम इक्वेशन वन वन माने, इक्वेशन वन से हम लोग डायरेक्ट निकाल सकते हैं। देखो कॉस फाई को एक तरफ रख लो, बाकी टर्म को एक तरफ उस तरफ ले जाओ लेफ्ट साइड, ठीक है। तो मैं लिख सकता हूँ cos phi is equal to I one का square minus I two square minus I three square divided by two I two I three, ठीक है। I one square minus I two square minus I three square divided by two I two I three, ये कॉस फाई हो गया, ठीक है। पावर का क्या निकाले थे अभी हम लोगों ने, एक बार लिख लेते हैं, P is equal to I one का square minus I two square minus I three square, I one square minus I two square minus I three square into R by two, ठीक है। तो ये था हमारा आज का डेरिवेशन, जिसमें हम लोगों ने देखा पावर और कॉस, पावर और Power Factor यानी cos phi three ammeter method से कैसे निकालना है, ठीक है। अब इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए किसी को कि इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि यहाँ पे हम लोगों ने रेजिस्टेंस क्यों लगाया, तीन एमीटर का ही यूज़ क्यों किया, वो आप लोगों को क्लियर हो गया, क्योंकि हमको एक रिजल्टेंट बनाना था I one का, नहीं तो I one हम लोग नहीं निकाल पाते, टोटल करंट जो पास हो रहा है। और दूसरा रीज़न क्या था कि हम फाई नहीं मेज़र कर पाते यदि हम लोग तीन एमीटर यूज़ नहीं करते तो, एक चीज़ ये हो गई, ठीक है। और एक रीज़न क्या था, ये शॉर्ट सर्किट हो जाता पूरा की पूरा यदि हम लोग ये वाला एमीटर यूज़ नहीं करते, सॉरी एमीटर यूज़ करते और रेजिस्टेंस यूज़ नहीं करते तो ये पूरा की पूरा शॉर्ट हो जाता, ठीक है। तो ये चीज़ थी इस मेथड में, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आज का सेशन कंप्लीट। यदि इसके बाद भी यदि किसी को कोई डाउट रहता है तो मुझे आप लोग टेलीग्राम या क्लासरूम पे कमेंट कर सकते हो, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी कमेंट कर देना, मैं आंसर कर दूँगा। ओके, तो ओके, आज की क्लास ओवर करते हैं। Thank you for watching.